Hello guys, welcome to our YouTube channel Study with Aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। तो देखिए, आपके आगामी उत्तराखंड के सभी एग्जाम के रिगार्डिंग आज मैं आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आई हूँ, जो कि आपके आगामी पटवारी, लेखपाल, फॉरेस्ट गार्ड व अन्य यूकेपीएससी द्वारा कंडक्ट कराए जाने वाले सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो आप सभी लोग हमारे सेशन में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। तो चलिए आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel Study with Aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें, ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। ये भी स्टडी विद एम के नाम से ही बना हुआ है और टेलीग्राम चैनल पर रात को आठ बजे क्विज़ का भी आयोजन किया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको क्विज़ के रूप में दिए जा रहे हैं, तो आप क्विज़ ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं और इस सेशन का पहला क्वेश्चन है, नशा मुक्ति को लेकर बेहतर काम करने पर राज्य के किस जिले को राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए, नशा मुक्ति को लेकर बेहतर काम करने पर राज्य के उत्तरकाशी जिले को राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है। ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और यह पुरस्कार नई दिल्ली में, यह पुरस्कार नई दिल्ली में राष्ट्रीय बाल अधिकारी संरक्षण आयोग और एनबीसी की ओर से आयोजित कार्यशाला में दिया गया। और उत्तराखंड बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर गीता खन्ना ने कार्यशाला में उत्तराखंड का प्रतिनिधित्व किया। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपसे पूछा जा सकता है कि इस कार्यशाला में उत्तराखंड का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो उत्तराखंड बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष हैं डॉक्टर गीता खन्ना। तो डॉक्टर गीता खन्ना ने कार्यशाला में उत्तराखंड का प्रतिनिधित्व किया। और इस कार्यशाला में CMO Uttarkashi doctor K S Chauhan को best performing district for roll out of joint action plan against drugs राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किस जनजाति में बैठाण विवाह का प्रचलन है? तो देखिए, बैठाण विवाह का प्रचलन है किस जनजाति में? बोक्सा जनजाति में। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, बोक्सा जनजाति उत्तराखंड के तराई भाबर क्षेत्र में स्थित उधम सिंह नगर के बाजपुर, गदरपुर एवं काशीपुर, इसके अलावा नैनीताल के रामनगर, पौड़ी गढ़वाल के दुगड्डा तथा देहरादून के विकासनगर, डोईवाला एवं सहसपुर विकास खंडों के लगभग एक सौ तिहत्तर ग्रामों में निवास करते हैं। और नैनीताल व उधम सिंह नगर जिले के बोक्सा बहुल क्षेत्र को क्या कहा जाता है? बुक्साड़ कहा जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका, नैनीताल व उधम सिंह नगर जिले के बोक्सा बहुल क्षेत्र को कहा जाता है बुक्साड़। और बोक्सा लोग अपने आप को पंवार राजपूत बताते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड में सोन नदी वन्यजीव विहार की स्थापना कब हुई? तो देखिए सोन नदी वन्यजीव विहार की स्थापना हुई वर्ष उन्नीस सौ सतासी में। ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सोन नदी वन्यजीव विहार की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ सतासी में कहाँ पर हुई? पौड़ी गढ़वाल जिले में हुई थी और इसका क्षेत्रफल है तीन सौ एक वर्ग किलोमीटर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बाजपुर शहर किस नदी के तट पर स्थित है? तो देखिए बाजपुर शहर उधम सिंह नगर जनपद में किस नदी के तट पर? धूमा नदी के तट पर स्थित है। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड वन विकास निगम की स्थापना कब हुई? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए उत्तराखंड वन विकास निगम राज्य सरकार द्वारा गठित एक वैधानिक निकाय है और इसकी स्थापना कब की गई थी? एक अप्रैल 2001 को। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नंदा गौरा योजना की शुरुआत कब हुई? तो देखिए नंदा गौरा योजना की शुरुआत हुई 2 जून 2017 को, यानी कि ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। और यह योजना गौरा देवी कन्याधन योजना व नंदा देवी योजना को मिलाकर बनाई गई और इस योजना के तहत बीपीएल परिवारों की बालिका को दो चरणों में बासठ हजार रुपये दिया जाता है। और देखिए पहला चरण कौन सा है? पहला चरण है बालिका का जब जन्म होता है तो बालिका के जन्म पर ग्यारह हजार रुपये तथा बारहवीं पास बाद इक्यावन हजार रुपये दिया जाता है। और इस योजना का संचालन किसके द्वारा किया जाता है? इस योजना का संचालन महिला व बाल विकास मंत्रालय द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पर्यावरण अध्ययन और संरक्षण संगठन, इसको इन शॉर्ट बोला जाता है हेस्को। तो हेस्को की स्थापना किसने की ये बताना है। तो देखिए पर्यावरण अध्ययन और संरक्षण संगठन यानी हेस्को की स्थापना की थी किसने? अनिल जोशी ने। ऑप्शन सेकेंड यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। और हेस्को की स्थापना अनिल जोशी ने कब की थी ये भी पूछा जा सकता है। तो 1979 आप याद रखेंगे, हेस्को की स्थापना की गई थी 1979 में। और हेस्को देहरादून में, देहरादून में एक गैर सरकारी संगठन है। और अनिल जोशी की बात करें तो अनिल जोशी एक पर्यावरणकर्ता व समाजसेवी हैं और वर्ष 2006 में इन्हें पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया। और इसके अलावा देखिए अनिल जोशी ने एक आंदोलन का भी नेतृत्व किया था। कौन सा ये आंदोलन था आयोग के द्वारा पूछा जा सकता है, तो आपको याद रखना है जो आपका गांव बचाओ आंदोलन है, गांव बचाओ आंदोलन, तो इस आंदोलन का नेतृत्व किसने किया पूछा जाए तो अनिल जोशी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन की जो स्थापना है ये कब हुई थी? यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा वर्ष 1961 में। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देखिए भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन की स्थापना वर्ष 1961 में हुई। कहाँ पर हुई ये पूछा जा सकता है, तो आपको याद रखना है कहाँ पर हुई थी, दिल्ली में इसकी स्थापना हुई थी। और रामचंद्र उनियाल राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय की पूर्व प्राचार्य प्रोफेसर हर्षवंती भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन की पहली महिला अध्यक्ष चुनी गई। और प्रोफेसर हर्षवंती बिष्ट वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में एवरेस्ट अभियान की सदस्य भी रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत का एकमात्र मिश्रित विश्व धरोहर कौन सा है? तो देखिए भारत का एकमात्र मिश्रित विश्व धरोहर कौन सा है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा कंचनजंघा। ऑप्शन सेकेंड इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देखिए यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल एक ऐसा स्थान है जो संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक विज्ञान और सांस्कृतिक संगठन द्वारा विशेष सांस्कृतिक या भौतिक महत्व के रूप में सूचीबद्ध है। और भारत की यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल की कुल संख्या कितनी है? 40 है, जिसमें 32 सांस्कृतिक स्थल है, सात हैं प्राकृतिक स्थल और एक है आपका मिश्रित। ये आपको याद रखना है, जिसका नाम कौन सा है, मिश्रित एक कौन सा है, ये है कंचनजंघा। और कंचनजंघा विश्व की तीसरी सबसे ऊंची पर्वत चोटी है और ये किस राज्य में, सिक्किम के उत्तर पश्चिम भाग में नेपाल सीमा पर स्थित है। और देखिए आगरा, इसके अलावा अजंता गुफाएं, एलोरा गुफाएं, ताजमहल उन्नीस सौ तिरासी में भारत में पहली चुनी गई थी, जो कि यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल थी। ये आपको याद रखना है। आगरा, अजंता गुफाएं, एलोरा गुफाएं और ताजमहल उन्नीस सौ तिरासी में भारत में पहली चुनी गई यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल थी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जलवायु परिवर्तन के संदर्भ में कोपेनहेगन सम्मेलन कब हुआ था? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो देखिए कोपेनहेगन सम्मेलन किसके संदर्भ में था? ये था जलवायु परिवर्तन से संबंधित था, इसको ध्यान रखेंगे। तो देखिए कोपेनहेगन सम्मेलन हुआ था आपके कब? वर्ष 2009 में। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देखिए 7 से 8 दिसंबर 2009 तक जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र का सम्मेलन डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन के बेला सेंटर में हुआ और क्योटो प्रोटोकॉल के बाद जलवायु परिवर्तन पर होने वाला ये पांचवां सम्मेलन था। ये आपको याद रखना है। क्योटो प्रोटोकॉल के बाद जलवायु परिवर्तन पर होने वाला ये कौन सा सम्मेलन था? पांचवां सम्मेलन था कोपेनहेगन सम्मेलन, जो कि कहाँ पर हुआ था? कोपेनहेगन में, डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन के बेला सेंटर में हुआ था। अगला क्वेश्चन है आपका, कमलकारी किस राज्य की प्रसिद्ध लोक कलाकृति है? तो देखिए कमलकारी जो है ये किस राज्य की? ये है आंध्र प्रदेश राज्य की प्रसिद्ध कलाकृति। ऑप्शन फोर्थ यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। कलमकारी आंध्र प्रदेश के अत्यंत प्राचीन लोक कला है और यह कलम की कारीगरी है और इसकी जड़ें आंध्र प्रदेश के श्री कालाहस्ती और मछलीपुरम नामक नगरों में है। श्री कालाहस्ती आज भी कलमकारी के लिए कलम का उपयोग होता है। श्री हस्ती में आज भी कलमकारी के लिए किसका यूज़ किया जाता है? कलमकारी का ही प्रयोग किया जाता है, जबकि मछलीपुरम में ठप्पों का चलन भी है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कुमाऊं रेजिमेंट, कुमाऊं की रेज, कुमाऊं रेजिमेंट की स्थापना कब हुई ये बताना है। करेक्ट कर लीजिएगा इस क्वेश्चन को, थोड़ा सा टाइप करने में मिस हो गया है। तो देखिए कुमाऊं रेजिमेंट की स्थापना बतानी है तो कब हुई थी? वर्ष 1945 आपका राइट आंसर हो जाएगा। कुमाऊं क्षेत्र के लोगों से बनी कुमाऊं रेजिमेंट को कुमाऊं रेजिमेंट नाम 27 अक्टूबर 1945 को मिला और मई 1948 में इसका मुख्यालय आगरा की जगह रानीखेत यानी अल्मोड़ा में स्थानांतरित किया गया। और कुमाऊं रेजिमेंट के नाम पर डाक टिकट कब जारी किया गया ये भी पूछा जा सकता है, तो 1988 आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कुमाऊं का धृतराष्ट्र किसे कहा जाता है? देखिए कुमाऊं का धृतराष्ट्र कहा जाता है शक्ति गोसाई को। ऑप्शन सेकंड यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये जन्मांध यानी जन्म से अंधा था शक्ति गोसाई, इसलिए शक्ति गोसाई को कुमाऊं का धृतराष्ट्र कहा जाता है। और शक्ति गोसाई लक्ष्मी चंद का बड़ा भाई था। किस चंद शासक का बड़ा भाई था ये भी पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत कब हुई? तो देखिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत हुई थी वर्ष 2015 में। ऑप्शन फोर्थ यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। और पानीपत हरियाणा से इसकी शुरुआत हुई थी इस योजना की। अगला क्वेश्चन देखेंगे, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो देखिए यूनेस्को का मुख्यालय है कहाँ पर? पेरिस में। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे आपका राइट आंसर है। संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक तथा सांस्कृतिक संगठन यानी यूनेस्को संयुक्त राष्ट्र का एक घटक निकाय है, ये आपको याद रखना है। संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक तथा सांस्कृतिक संगठन यानी इसको इन शॉर्ट यूनेस्को बोल दिया जाता है। तो यूनेस्को संयुक्त राष्ट्र का एक घटक निकाय है और इसकी कार्य शिक्षा, प्रकृति, प्रकृति तथा सामाजिक विज्ञान, संस्कृति तथा इसके अलावा किसके माध्यम से? संचार के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा देना है। इसका जो कार्य है वो क्या है? देखिए इसका कार्य शिक्षा, प्रकृति तथा सामाजिक विज्ञान, सांस्कृतिक तथा संचार के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा देना है। और संयुक्त राष्ट्र की इस विशेष संस्था का गठन कब किया गया था?
16 नवंबर 1945 को। 16 नवंबर 1945 को इसका गठन हुआ था। किसका? यूनेस्को का। ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ग्रैमी अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो देखिए, ग्रैमी अवार्ड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये दिया जाता है संगीत के क्षेत्र में। ऑप्शन थर्ड यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। ग्रैमी अवार्ड संगीत उद्योग में उपलब्धियों को पहचानने के लिए रिकॉर्डिंग अकादमी द्वारा प्रस्तुत एक पुरस्कार है और द ग्रैमी सबसे बड़े वार्षिक संगीत पुरस्कार समारोह में से एक है, ये आपको याद रखना है। आप सभी को सेशन पसंद आ रहा है जल्दी से लाइक कर लीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए और सेशन आप सभी लोग शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। नेक्स्ट देखेंगे, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? तो विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र स्थित है आपके कहाँ पर? तिरुवनंतपुरम में। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे आपका राइट आंसर है। तिरुवनंतपुरम में स्थित विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र में उपग्रह प्रक्षेपण वाहन और रॉकेट के डिजाइन तथा विकास से संबंधित गतिविधियां संचालित कर उन्हें प्रक्षेपण क्रियाकलाप के लिए तैयार किया जाता है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है आपका, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस आपके 12 अगस्त को मनाया जाता है। ऑप्शन सेकंड यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, द्यारा बुग्याल को विश्व मानचित्र में लाने का श्रेय किसे दिया जाता है? द्यारा बुग्याल को विश्व मानचित्र में लाने का श्रेय दिया जाता है चंद्रप्रभा ऐतवाल को। चंद्रप्रभा ऐतवाल को दिया जाता है, यानी कि ऑप्शन थर्ड यहाँ पे आपका राइट आंसर है। और द्यारा बुग्याल किस जनपद में स्थित है? उत्तरकाशी जनपद में। और इस बुग्याल में शीतकाल में स्कीइंग प्रशिक्षण होता है। अगला क्वेश्चन है आपका, शैलावर्थिक जल विद्युत परियोजना कहाँ पर स्थित है? तो देखिए, शैलावर्थिक जल विद्युत परियोजना है कहाँ पर? पिथौरागढ़ में। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और पिथौरागढ़ जनपद की बात करें तो इसका गठन कब किया गया था? देखिए, पिथौरागढ़ 24 फरवरी 1960 को अल्मोड़ा से अलग करके नया जनपद बनाया गया था। और ये गठन जो होता है अल्मोड़ा, इसका पिथौरागढ़ का गठन कब हुआ था ये पूछा गया है पहला, पहले क्वेश्चन आपसे, इसको आपको ध्यान में रखना है। तो ओके गाइस, आज के सेशन में इतना ही। I hope आप सभी को आज का ये सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।